नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो है subwoofer के ऊपर, क्योंकि देखिए बहुत से भाई जो है ना ये सोचते हैं कि अगर हम subwoofer के ऊपर double magnet को लगा देंगे तो उसका जो वाटेज बढ़ जाएगा और उसका साउंड क्वालिटी जो है वो अच्छा हो जाएगा। लेकिन दोस्तों आज हम मैं आपको इसी वीडियो में यही दिखाऊंगा कि ये जो double magnet है वो लगाया किस लिए जाता है और इसका क्या यूज है और आप इसको कहाँ यूज कर सकते हैं। क्योंकि देखिए जब तक आपको ये नहीं पता लगेगा कि ये double magnet का जो Woofer है वो किस जगह यूज होगा, तो आपको ये नहीं पता लग पाएगा कि हम इसका कहाँ यूज कर सकते हैं। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ। देखिए एक आपको मार्केट में मिलता है single magnet में Woofer और एक मिलता है आपको Woofer double magnet में। तो यहाँ पर इन दोनों का फ़ायदा क्या है, तो यहाँ पर मैंने प्रूफ ही टे-, टेस्ट करके देखा है तो मुझे पता लगा इसको। लेकिन इस चीज़ को आप बारीकी से चेक करोगे तभी आपको पता लगेगा कि ये आखिर लगाया किस लिए जाता है। देखिए अगर आपने किसी बॉडी के अंदर ये एक Woofer को लगा दिया तो यहाँ पर क्या होगा, जब ये Woofer चलेगा तो इस बॉडी के अंदर जो कंपन पैदा होएगा, यानी कि ये वाइब्रेशन करने लग जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा कि जब हम एक double magnet को लगा देंगे तो इसका वाइब्रेशन जो है वो कम हो जाता है और जिसका कंपन है, जो हिलना है, वो थोड़ा और कम हो जाता है। तो इसलिए लगाया जाता है हमारा double magnet. तो यहाँ पर मैं आपको प्रूफ के, प्रूफ के साथ चेक भी करके दिखाऊंगा कि double magnet किस तरीके से यूज होता है। देखिए पहले मैं इसको साइड कर देता हूँ। अब देखिए मैंने यहाँ पर एक एम्पलीफायर लिया है और इसके अंदर मेमोरी कार्ड के अंदर मैंने 15 किलो हर्ट्ज का एक सॉन्ग डाल रखा है, जिसे खाली हम Woofer के लिए यूज करेंगे मैग्नेट लगा के, कि हम जो है किस तरीके से। अब देखिए मैं पहले यहाँ पर जो है इसके कनेक्शन कर देता हूँ और कनेक्शन करके आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए ये हमने लगा दिया इसके अंदर वायर स्पीकर के हमारे, ये वायर लग गया। और यहाँ पर जो है हम multimeter को भी रख लेते हैं, क्योंकि multimeter में आपको प्रॉपर दिखाई भी देगा कि जो हमारा Woofer है वो किस तरीके से चल रहा है। और ये हमने यहाँ लगा दिया वायर multimeter का, और multimeter को मैंने स्पीकर वायर पे लगाया और multimeter को कर देते हैं एसी की रेंज में। और ये वाली वायर जो है हम लगा लेते हैं Woofer पे, ये हमने लगा दिया इसमें Woofer पे। ये देखिए अब मैं इसको कर देता हूँ ऑन एम्पलीफायर को। अब ये देखिए
Play by USB drive.
तो यहाँ पर देखिए 15 किलो हर्ट्ज का एक सॉन्ग चल रहा है। इसको हमने क्यों लगाया है, क्योंकि यहाँ पर जब हमारा, अ, multimeter में हम रीडिंग को चेक करेंगे तो यहाँ पर जो रीडिंग है ना हमारी अप डाउन नहीं होती, प्रॉपर चलती है। देखिए तो प्रॉपर चल रही है और रीडिंग भी अप डाउन नहीं हो रही है। लेकिन मैं यहाँ पर अगर कोई सॉन्ग को चला दूंगा तो यहाँ पर जो है अप डाउन होएगा वोल्टेज। देखिए देखिए सॉन्ग चेंज करा, वोल्टेज अप डाउन हो गया। तो कभी भी आप, आप अगर किसी स्पीकर को बढ़िया तरीके से चेक कर रहे हो तो वहाँ पर 15 किलो हर्ट्ज का एक सॉन्ग चलाओ और उससे जो है वोल्टेज एकदम बराबर रहती है और बढ़िया तरीके से टेस्टिंग होता है।
अब देखिए यहाँ पर मैं आपको ना पहले इसमें एयरफोन लगा लेता हूँ अपने फ़ोन में और फिर आपको दिखाता हूँ इसका जो प्रूफ है। तो देखिए दोस्तों, मैंने जो है यहाँ पर देखिए 15 किलो हर्ट्ज का एक सॉन्ग चला रखा है और देखिए मैंने माइक भी पास रख रखा है, तो आप भी एक एयरफोन लगा लें। अब देखिए जो इसका वाइब्रेशन है ना वो बहुत ज़्यादा है, माइक के अंदर आप स्पीकर के अंदर ध्यान से सुने, और मैं जैसे मैं इसको हटाऊंगा तो वो वाइब्रेशन फिर दोबारा तेज़ हो जाएगा। ये देखिए वाइब्रेशन तेज़ हुआ, फिर मैंने इसको लगाया, वो वाइब्रेशन जो है वो कम हो गया। देखिए तो इसलिए यूज करा जाता है एक double magnet का। अगर आपकी कहीं बॉडी ऐसी है जो वाइब्रेट ज़्यादा कर रही है तो वहाँ पर आप double magnet का यूज कर सकते हो, उससे वाइब्रेशन जो है कुछ हद तक कम हो जाएगा। देखिए मैं दोबारा हटाऊंगा तो इसका वाइब्रेशन देखिए तेज़ हो जाएगा। तो आपने देखा किस तरीके से हमने दोस्तों बहुत ही आसान तरीके से चेक करा कि double magnet का जो यूज होता है वो हमारे सर्किट में किस तरीके से यूज होता है, उसका कहाँ हम यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।